कॉंग्रेस के साही परिवार के उराच का कहना है और चौं जाएंगे अप कॉंग्रेस के उराच परिवार ने क्या कहा वो कह रहे हैं और काशी की धर्ती पर आके कह रहे हैं काशी के नवज़वान यूपी के नवजवान नशेडी है ये कैसी भाता है भाई मोदी को गाली देते देते हो तो इन्होंने दो दसक बिता लिये लेकिन आप इश्वर रुपी जनता जनारदन पर यूपी के नवजवानों पर ही ये लोग अपनी फरस्टेशन निकाल रहें जिनके अपने होस्ट ठिकाने नहीं है वो यूपी के मेरे काशी के बच्चों को नशेडी कह रहें अरे गोर परिवारवादियों काशी का यूपी का नवजवान तो विख्षिद यूपी बनाने में जूटा है अपना समरुद बवी से लिखने के लिए परिशम की प्राकास्ता कर रहा है इंडी गडवन्दन वारा यूपी के नवजवानों का पान कोई नहीं भुलेगा साथ्यों गोर परिवारवादियों की यही असलियत होती है परिवारवादियों हमेशा परिवारवादियों यूवा शक्ति से डरते हैं यूवा टैलेंट से डरते हैं उनको लगता है कि सामान ये यूवा को अवसर मिला तो वो हर जगज चुनोती देगा इनको वही लोग पसंद आते हैं जो उनकी दिन राद जैजयकार करते रहें आजकल तो इनके गुशे का इनकी बॉकलार का एक और भी कारण है इनको काशी और अयोध्या का नया स्वरूप बिलकुल पसंद नहीं आ रहा आप देखिए अपने भाशनों में राम मंदिल को लेकर कैसी कैसी बाते करते हैं कैसी कैसी बातों से हमले करते हैं मैं नहीं जानता था कि कॉंग्रेस को प्रभूश्री राम से इतनी नफरत है भाई और बेनों ये अपने परिवार और अपने वोट बैंक से दाहर देख ही नहीं सकते सोच ही नहीं सकते तभी तो हर चुनाव के दोरान साथ आते हैं और जब परिणाम नील बटा सन्नाट आता है तो ये एक दूसरे को गाली डेते हुए अलग हो जाते हैं लेकिन ये लोग जानते नहीं ये बनारत हो यहां सब गुरु हो यहां इंडी गड़ बंदन के पैतरा ना चली बनारत नहीं पूरे यूपी के पता हो माल बही है पैकिंग नहीं है इस बार तो इनको जमानत बचाने के लिए ही बहुत संगर्ष करना पड़ेगा